हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब सही होंगे, स्वस्थ होंगे, हम भी स्वस्थ हैं। तो फ्रेंड, आज मैं आपको एक रेसिपी बताने वाली हूँ। देखिए, जो घौत की बनती है, घौत की दाल भी बनती है, डुबके भी बनते हैं और घौत का घुरौट भी बनता है। और मैं ये बना रही हूँ, ये कुछ और है, घौत की चैस बोलते हैं इसको। घौत की दाल गर्म होती है, जाड़ों के लिए बहुत अच्छी रहती है, इसलिए मैं बना रही हूँ आज। घौत हमने घौत लिए जितना हमको लेना है, उसके बाद हमने इसे लोहे की कढ़ाई में घौत को भून लिया थोड़ी, जब तक तिर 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 ना करे मतलब तब तक इसको भूनते रहना चाहिए। उसके बाद जब अच्छी तरीके से घौत भुन जाती है, फिर देखिए मैं आपको क्या करके दिखाती हूँ। फिर घौत भून, अब हमारी घौत भुन चुकी है। मैं इसको लूँगी सिलबट्टा, मिक्सी में भी हो जाता है बट मैंने इसको सिलबट्टे में करूँगी, ये सिलबट्टे में, और ये मैंने पीस दिया है। घौत मतलब ऐसा बारीक नहीं करना होता है, मोटा मोटा करना होता है। इसको पीस के फिर उसके बाद हम करेंगे कढ़ाई में तेल लेंगे। तेल लिया हमने कढ़ाई में और उसमें डाला जीरा। गरम चीज़ें भी डाल सकते हैं बट मैंने इसमें जीरा डाला है। जीरा डालने के बाद फिर फ्रेंड हम इसमें डालेंगे घौत। घौत डालने के बाद घौत को भूना। देखिए अब मैं डालती हूँ, घौत डालूँगी। ये घौत डाल दी है, गरम तेल में घौत डाली। फिर इसको हल्का पहले इसको भून लिया। फिर जितना हमें जिस अपने क्वांटिटी के हिसाब से इसमें आटा डालते हैं, जितनी क्वांटिटी हो आटा डाला। आटा भी भूनना पड़ता है। तो फ्रेंड बहुत टेस्टी होता है ये, आप लोग भी ट्राई कीजिए, क्योंकि जाड़ों के दिनों में गर्म चीज़ें अच्छी लगती है, मतलब गरम गरम खाना अच्छी लगती है, ऐसी टेस्टी चीज़ें। ये पहाड़ी डिश है हमारी, है ना फ्रेंड। तो मैंने घोट डाल दिया। उसके बाद मैंने एक बर्तन में मिर्च, नमक, धनिया और हल्दी, गरम मसाले वगैरह सब जितना हमको चाहिए उस हिसाब से उतना लेके एक बर्तन में मैंने अलग रख दिया था। अब मैं इसमें उसको भी ऐड कर दूँगी और फिर सबको सही से मिक्सअप करके ये सब मिक्स कर दिया हमने। अब ये हमारा देखिए मिक्स हो चुका है। उसके बाद हल्की आंच में मिक्स कर रखा है सारा, क्योंकि फिर जल जाता है ना। अब हमने इसमें पानी ऐड कर दिया है, जितना हम, जितनी हमको ज़रूरत है उतने हिसाब से पानी डालते हैं, क्योंकि फिर एकदम पतला भी गंदा लगता है, एकदम गाढ़ा भी गंदा लगता है, इसलिए हिसाब से इसमें पानी डाला। फिर इसको पकने के लिए हल्की आंच में पहले पकने देते हैं, फिर थोड़ी हल्की आंच में, फिर तेज़ आंच अपने हिसाब से जितना हमें करना है रख दिया।
देखिए हमारा सारा मसाला जो है अच्छी तरीके से भुन गया है और इसमें आटा वाटा भी अच्छी तरीके से इसमें वो नहीं बच डेले जैसे नहीं बचते। अब हमारी देखिए ये पकने लग गई है। पक के मतलब लगभग तैयार ही हो चुकी है। इसमें मैंने धीमी आंच में रखा है इसको। हमारी पक गई है। बहुत सुंदर रेसिपी है। आप लोग भी इसे अपने घर में ट्राई कर सकते हैं। जाड़ों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है ये। तो इसी तरह मेरे वीडियो देखते रहिए और मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर।